बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम cardiovascular system स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और प्रॉमिस तो नहीं करता, बट दावा मैं कर सकता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला cardiovascular system पढ़ने के बाद आपके अंदर कार्डियोलॉजिस्ट बनने का एक जज्बा और जोश पैदा होगा इंशाअल्लाह ताला। और हम cardiovascular system को इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन करके पढ़ेंगे। मज़ा ना आए तो पैसे वापस कर देना। तो cardiovascular system का जो पहला lecture है आज वो हमारा embryology, cardiovascular system के हम एम्ब्रियो देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम यहाँ से, ये इसको हम बाद में देखते हैं, ये इसको हम बाद में देखते हैं, ठीक है। तो उससे पहले ये देखते हैं septation of heart chambers. Septation का मतलब होता है सेपरेशन, septation का मतलब होता है सेपरेशन कि Heart के जितने चैम्बर्स हैं उनकी सेपरेशन कैसे होती है, ठीक है। तो septation of heart, जब आपका Heart बन रहा होता है शुरू में तो बिल्कुल ऐसे लूप टाइप होता है, ऐसे ट्यूब टाइप, बिल्कुल ही मतलब कि एक ही वो होता है। अब इसी में हमने क्या करना है कि इसी के अंदर हमने चार चैम्बर इसके बनाने हैं, दो एट्रिया और दो वेंट्रिकल्स, ये चार बनाने, ये चार हमने इसके चैम्बर्स बनाने। तो इन चार चैम्बर्स की सेपरेशन कैसे होती है, ये देखें, ये तो एक ही चैम्बर, एक ही चैम्बर लग रहा है ना। अब इसी चैम्बर को हमने चार चैम्बर्स बनाने हैं, तो ये septation किस तरह होती है, इनकी सेपरेशन किस तरह होती है इन चैम्बर्स की। ये, ये वाला चैम्बर इससे कैसे सेपरेट होता है, ये वाला चैम्बर इससे सेपरेट कैसे होता है, और ये वाला चैम्बर इससे और ये वाला चैम्बर इससे सेपरेट कैसे होता है, ये हमने देखना है। पहले हम देखते हैं septation ऑफ एट्रिया, कि हमारे जो एट्रिया होते हैं दो, वो कैसे बनते हैं, ठीक है। ये है, ये आपका मतलब कि ये आपके दो एट्रिया आपस में कैसे ये होते हैं, ठीक है, ये आपस में एट्रिया कैसे सेपरेट होते हैं, पहले हम ये देखते हैं कि ये किस तरह बनते हैं। चलो ये रीडिंग हम बाद में करते हैं, पहले ये ज़रा यहाँ से देख लें। इसमें है स्टेप वन, ठीक है। अब स्टेप वन में क्या होता है, स्टेप वन में यह है कि आपकी एक स्ट्रक्चर, एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर जिसका नाम है सेप्टम प्राइमम। क्या नाम है? सेप्टम प्राइमम। ये सेप्टम प्राइमम यहाँ ऊपर से, ये ब्लू वाली यहाँ ऊपर से सेप्टम प्राइमम बनना शुरू होती है, ठीक है। और ये बीच में होती है एंडोकार्डियल कुशन। क्या होती है ये देखिए इस तरह की कुछ, ये ऐसे, ये बीच में यहाँ पे क्या होती है एंडोकार्डियल कुशन, ये बीच में होती है एंडोकार्डियल कुशन, और यहाँ ऊपर टॉप से एक स्ट्रक्चर निकलती है जो नीचे की तरफ एंडोकार्डियल कुशन की तरफ मूव करती है। इस स्ट्रक्चर का नाम होता है सेप्टम प्राइमम। अब ऐसे कि ये जो स्ट्रक्चर है ये सेप्टम प्राइमम, ऐसे समझे ये एंडोकार्डियल कुशन से मोहब्बत करती है और उससे मिलना चाहती है, उससे मिलना चाहती है, तो ये उसकी तरफ मूव करती है। ये स्टेप वन हो गया इसका। स्टेप वन क्या था कि आपके जो ऊपर से जो निकलती है स्ट्रक्चर, इसका नाम है सेप्टम प्राइमम। ये सेप्टम प्राइमम मूव करती है एंडोकार्डियल कुशन की तरफ। अब सेप्टम प्राइमम एंडोकार्डियल कुशन की तरफ मूव कर रही है तो बीच में एक सुराख रह जाता है, ये है ना, ये वाला सुराख किसके बीच में, ऊपर क्या आ रहा है सेप्टम प्राइमम और ये क्या एंडोकार्डियल कुशन, तो बीच में ये होल है, बीच में क्या है ये होल, ये जो एरो शो करा रहा है ये वाला, इस होल को कहते हैं फोरामेन प्राइमम। इस होल को क्या कहते हैं, फोरामेन प्राइमम। ये है उसका स्टेप वन। ये क्या है, स्टेप वन। समझ आ गया ये? अच्छा, जब ये स्टेप वन बन रहा है तो ये देखिए ये क्या है आपका राइट एट्रियम और ये क्या है लेफ्ट एट्रियम, ठीक है। ये कैसे है भला, मैं फिर मैं फिर रिपीट करता हूँ इसको। ये, ये आपका एंडोकार्डियल कुशन बीच में, यहां से क्या निकलता है आपका सेप्टम प्राइमम, और वो नीचे की तरफ एंडोकार्डियल कुशन की तरफ मूव करता है। अब बीच में ये क्या है सारा होल है, इस होल को क्या बोलते हैं सेप्ट, फोरामेन प्राइमम, फोरामेन प्राइमम। ये स्टेप वन समझ आ गया कि नहीं समझ आया? आ गया डॉक्टर साहब? चलें जी, जूम पे समझ आ गया किसी का क्वेश्चन हो जूम पे तो?
No sir.
चलें जी, चलें जी स्टेप टू। चलें जी स्टेप टू में क्या होता है? स्टेप टू में ये होता है कि आपका ये, ये मैंने कहा कि ये, ये क्या बन रहा है, ये सेप्ट, ये सेप्टम प्राइमम बन रहा है, ठीक है, और ये एंडोकार्डियल कुशन है, और आपका सेप्टम प्राइमम किसकी तरफ मूव कर रहा है, एंडोकार्डियल कुशन की तरफ मूव कर रहा है, ठीक है। जब आपका सेप्टम प्राइमम जो है ना वो एंडोकार्डियल कुशन की तरफ मूव कर रहा है, तो जब ये इसकी तरफ मूव करता है तो बीच से ये ब्रेक हो जाता है, यहाँ पर ये यहाँ पर क्या हो जाता है ब्रेक। तो अभी आपका जो ये सेप्टम प्राइमम था, सेप्टम प्राइमम अभी एंडोकार्डियल कुशन तक पहुंचा भी नहीं है और पीछे से क्या हो गया है, ब्रेक हो गया, ठीक है। अब यहां पर भी होल है, इस होल को क्या बोलते हैं फोरामेन प्राइमम, और पीछे से भी एक होल बन गया है, इस होल को क्या बोलते हैं फोर, अ, फोरामेन सेकंडम। ये देखे यहाँ पर, ये देखे, ये अभी आपका सेप्टम प्राइमम, ये वाला, ये वाला सेप्टम प्राइमम मूव कर रहा था एंडोकार्डियल कुशन की तरफ, ये एंडोकार्डियल कुशन था, ये सेप्टम प्राइमम उसकी तरफ मूव कर रहा था, अभी ये कंप्लीट उस तक पहुंचा नहीं है, तो ये वाला जो सुराख था ये भी मुकम्मल नहीं भरा, इस सुराख को कहते हैं सेप्ट, अ, फोरामेन प्राइमम, फोरामेन प्राइमम। अभी ये जो पीछे से ब्रेक हुआ, यहाँ पर एक और सुराख बन गया, that is called foramen secundum, that is called foramen secundum. ये आपका स्टेप टू था, ठीक है।
तो आई होप सो दैट आपको स्टेप टू समझ आ गया होगा। स्टेप टू में क्या होता है कि आपका जो सेप्टम प्राइमम है वो जब आगे की तरफ मूव करता है एंडोकार्डियल कुशन की तरफ, अभी वो एंडोकार्डियल कुशन तक कंप्लीट पहुंचा भी नहीं है, तो यहाँ पर एक सुराख है, उस सुराख को बोलते हैं फोरामेन प्राइमम। वो जो पहले वाला था वो अभी भरा नहीं है, उसको बोलते हैं फोरामेन प्राइमम। और पीछे से आपका सेप्टम प्राइमम ब्रेक हो गया बीच में, वो जो ब्रेक हुआ वहां पर जो सुराख बना उसको बोलते हैं फोरामेन सेकंडम। देखिए फोरामेन का मतलब क्या होता है, सुराख होना। तो वहां पर पीछे एक और सुराख हो गया, उसको बोलते हैं फोरामेन सेकंडम। तो वहां पर फोरामेन सेकंडम बन गया, ठीक है। तो ये आपका स्टेप टू था, ठीक है। तो ये आपके, ये आपका स्टेप टू था। स्टेप थ्री की तरफ मूव करते हैं। स्टेप थ्री में क्या होता है, अब स्टेप थ्री में ये है कि ये मैं दोबारा बनाता हूँ, ये आपका एंडोकार्डियल कुशन था, यहां से क्या आ रहा था, सेप्टम प्राइमम। अब सेप्टम प्राइमम यहां से पीछे ब्रेक हुआ, इसको क्या बोलते हैं, फोरामेन सेकंडम। और ये कौन सा है, फोरामेन फोरामेन प्राइमम, ये फोरामेन सेकंडम जो पीछे बना था। अब तीसरे स्टेप में क्या होगा, ये अब यहां से मूव करता हुआ यहां इसके साथ आके फ्यूज कर जाएगा। तो आपका जो फोरामेन प्राइमम था वो डिसअपियर हो गया। फोरामेन प्राइमम क्या हो गया, डिसअपियर। ये वाला जो फोरामेन था अब ये क्या हो गया, डिसअपियर। लेकिन पीछे एक फोरामेन रह गया, वो कौन सा है, फोरामेन सेकंडम, ये वाला फोरामेन सेकंडम। तो पीछे से यहां से यहां पे कौन सा था, foramen primum, foramen sorry septum primum. Septum primum के राइट साइड से क्या निकलता है आपका, सेप्टम प्राइमम के राइट साइड से क्या निकलता है आपका, सेप्टम सेकंडम। ये यहां से निकलता है सेप्टम सेकंडम, और ये नीचे की तरफ मूव करना शुरू कर देता है। ये आपका स्टेप थ्री हो गया। स्टेप थ्री क्या है कि आपका ये जो मूव कर रहा था सेप्टम प्राइमम, वो आके एंडोकार्डियल कुशन के साथ फ्यूज कर जाएगा। जब वो इसके साथ फ्यूज कर जाएगा तो ये आपका जो ये सेप्टम सॉरी फोरामेन प्राइमम जो था ये क्या हो जाएगा, क्लोज। फोरामेन प्राइमम क्या हो गया, डिसअपियर हो गया। पीछे ये कौन सा प्राइमम रह गया, सॉरी कौन सा फोरामेन रह गया, फोरामेन सेकंडम। अब ऊपर से ये देखें, ये आपका जो सेप्टम प्राइमम था जो ऊपर से टूट गया था ये वाला, इसकी राइट साइड से क्या बन रहा है, डेवलपिंग सेप्टम सेकंडम। क्या बन रहा है, सेप्टम सेकंडम। समझ आ गई ये फोर स्टेप्स? डॉक्टर साहब आपको समझ आ गए? पक्की बात है?
जी।
चले जी, मैं इसको एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, ठीक है।
क्या है? स्टेप वन में यह है कि आपको ऊपर से क्या बनता है? सेप्टम प्राइमम, और ये सेप्टम प्राइमम मूव करता है आपके एंडोकार्डियल कुशन की तरफ, तो बीच में एक सुराख रह जाता है। इस सुराख को क्या बोलते हैं? Foramen primum. स्टेप टू क्या है? स्टेप टू में यह है कि आपका ये जो सेप्टम प्राइमम एंडोकार्डियल कुशन की तरफ मूव कर रहा है, अभी ये एंडोकार्डियल कुशन की तरफ मुकम्मल पहुंचा भी नहीं है, तो बीच में ये अभी सुराख है, दैट इज फोरामेन प्राइमम। अभी ये मुकम्मल नहीं पहुंचा कि बीच में फिर पीछे टूट जाता है यहाँ दरमियान से, और यहाँ एक और सुराख बन जाता है, वो क्या है? फोरामेन सेकंडम। अब इस, इस सुराख को पुर करने के लिए पीछे से एक और सेप्टम निकलता है, उस सेप्टम का नाम क्या है? सेप्टम सेकंडम। ठीक है, समझ आ गया? तो यूं देखें दो सेप्टम है और दो फोरामेन है, दो सेप्टम और दो फोरामेन। पहला फोरामेन है फोरामेन प्राइमम, क्योंकि पहला फोरामेन है तो प्राइमम होगा, प्राइमम मतलब प्राइमरी, तो पहला फोरामेन पहला सुराख, तो फोरामेन प्राइमम। अब पहले सुराख को पुर करने के लिए जो सेप्टम आता है वो सेप्टम प्राइमम, पहला सेप्टम तो सेप्टम प्राइमम। अब जब पहला सेप्टम टूटता है, पहला सेप्टम बीच में टूटता है तो दूसरा सुराख बनता है, तो फोरामेन सेकंडम, सेकंडम से सेकेंडरी यानी दूसरा सुराख। ठीक है, अब सेकंडम का मतलब दूसरा नहीं होता, वैसे मैं नमूने बता रहा हूं आपको याद करने का कि सेकंडम से सेकेंडरी, तो फोरामेन सेकंडम तो दूसरा सुराख। अब इस दूसरे सुराख को पूर्ण करने के लिए जो सेप्टम बनता है वो सेप्टम सेकंडम, क्योंकि दूसरा सेप्टम है सेप्टम सेकंडम। तो दो होल है, दो फोरामेन है और दो क्या है? सेप्टम है। सबसे पहले फोरामेन प्राइमम, फिर सेप्टम प्राइमम, फिर सेप्टम सॉरी फोरामेन सेकंडम, फिर सेप्टम सेकंडम। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। नहीं समझ आया? रिपीट करने की जरूरत है? चलें जी, जूम पे किसी का कोई क्वेश्चन हो तो ठीक है। चलें जी, आई होप सो दैट कि कोई क्वेश्चन नहीं है, मैं देख लूं यहां तक आपकी कोई चीज रह ना गई हो। ठीक है, चलें ऊपर से देखते हैं, रीडिंग कर लेते हैं जो हमने ये पढ़े हैं स्टेप्स चार। Septum primum grows towards endocardial cushion narrowing the foramen primum. Of course जब सेप्टम प्राइमम इसकी तरफ मूव करेगा तो ये जो फोरामेन प्राइमम है ये नैरो होता जाएगा ना, ये ऐसे था, ये ऐसे, ये पहले यहाँ पे था, फिर यहाँ पे था, फिर यहाँ पे, तो ये वाला क्या हो जाएगा, सुराख नैरो होता जाएगा। ठीक है, step two, foramen secundum forms in septum primum. क्यों? क्योंकि ये पीछे से क्या हो जाता है, ब्रेक। यहाँ पे क्या हो जाता है, ब्रेक। ये क्या हो रहा है, ब्रेक, तो फोरामेन सेकंडम बन जाता है। फोरामेन प्राइमम रिग्रेस, ठीक है, ये नीचे की तरफ डिसअपियर हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपका ये जो, अ, सेप्टम प्राइमम है ये इसके साथ मिल जाता है। Number three, septum secundum develops on the right side of the septum primum. ये सेप्टम प्राइमम था, इसका राइट साइड पे क्या बनेगा, सेप्टम secundum right side पे बनेगा, ठीक है। As foramen secundum maintains right to left shunt, इसका क्या मतलब है? राइट टू लेफ्ट शंट का क्या मतलब है? ये फोरामेन सेकंडम कि जो राइट साइड का ब्लड है वो लेफ्ट साइड में मूव करेगा, ब्लड का राइट साइड से लेफ्ट साइड की तरफ मूव करेगा। चलें जी, step four, septum secundum expands and covers most of the foramen secundum, the residual foramen is foramen ovale। अब स्टेप फोर देखें, स्टेप फोर में क्या होता है, यहां तक समझ आ गया स्टेप थ्री? डॉक्टर साहब रिपीट करने की जरूरत है? चलें जी, डॉक्टर सॉरी स्टेप फोर क्या है? स्टेप फोर अब ये है कि स्टेप फोर में आपका ये तो फ्यूज कर चुका था, endocardial septum primum endocardial cushion के साथ फ्यूज कर गया, तो फोरामेन फोरामेन प्राइमम डिसअपियर हो गया। पीछे से ये कौन सा फोरामेन था? फोरामेन सेकंडम, फोरामेन सेकंडम। तो आपके ये जो सेप्टम प्राइमम पीछे जो टूटा था उसके राइट साइड पे क्या बना? सेप्टम सेकंडम। सेप्टम सेकंडम अब नीचे की तरफ मूव करेगा, किसकी तरफ? इस तरह। ये एंडोकार्डियल कुशन ये आपका यहाँ पे पहुंच चुका है सेप्टम प्राइमम, और पीछे से ये सेप्टम प्राइमम टूटा था और इसकी राइट साइड से क्या निकला है? सेप्टम सेकंडम। ये कौन सा होल बन चुका है, बच चुका है फोरामेन सेकंडम, फोरामेन सेकंडम। अब ये मजीद आगे मूव करेगा, कौन? सेप्टम सेकंडम, और इसके साथ आगे फ्यूज कर जाएगा। किसके साथ? इसके साथ, सेप्टम प्राइमम के साथ। क्योंकि ये लेफ्ट लेफ्ट साइड पे है, ये राइट साइड पे है, तो ये सही तरह से आपस में फिक्स नहीं होंगे। अब स्टिल इनके दरमियान में एक छोटा सा सुराख रह जाएगा, छोटा सा सुराख। अब फोरामेन सेकंडम तो खत्म हो जाएगा, लेकिन फिर भी छोटा सा सुराख रह गया है, इस सुराख को बोलते हैं फोरामेन ओवेल। क्या बोलते हैं इसको? फोरामेन ओवेल। अब ये वाला सुराख क्या कहलाता है? फोरामेन ओवेल कहलाता है। अब इस फोरामेन ओवेल का काम क्या होता है? फोरामेन ओवेल का काम ये होता है कि बताता हूं मैं आपको फोरामेन ओवेल का काम, कि जो छोटा सा फोरामेन ओवेल रह गया है, कि ये है आपका Heart, ठीक है, ये बच्चे का दो एट्रिया और ये दो वेंट्रिकल्स बन गए। अब ऊपर से ये मदर है, मदर जब बच्चा जब बच्चा भी माँ के पेट में है, ठीक है, ये मैंने बाहर इसको Heart स्केच कर दिया, लेकिन वो माँ के पेट में है बच्चा भी, तो यहां से अम्बिलिकल वेन के जरिए, किसके जरिए? अम्बिलिकल वेन के जरिए मदर के जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो अम्बिलिकल वेन में आता है, ठीक है, और अम्बिलिकल वेन से आता हुआ वेनस डक्टस में आता है, किसमें? वेनस डक्टस में। अच्छा, ये अम्बिलिकल वेन में मैं कह रहा हूं ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ये तो वेन है, तो इसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैसे होगा? क्योंकि ये वेन इसीलिए है क्योंकि ये ब्लड को लेके आ रही है बच्चे के दिल में वापस, Heart में वापस। तो जो वेसल्स ब्लड को Heart में वापस लेके आती है वो वेन्स होती हैं। तो इसको बच्चे के Heart के मुताबिक नेम दिया गया है अम्बिलिकल वेन, लेकिन इसमें कौन सा ब्लड होता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। अब ये अम्बिलिकल वेन से ब्लड आएगा आपके वेनस डक्टस में। वेनस डक्टस क्या करेगी? वेनस डक्टस ये करेगी कि आपका जो बीच में लिवर आता है, क्या आता है? लिवर। तो ब्लड को ये लिवर में नहीं जाने देगी, बल्कि वहां से बाईपास करके आपके राइट एट्रियम में डाल देगी। नहीं समझ आया? समझ आ गया कि नहीं? चलो मैं इसको रिपीट करता हूं। ये मदर है, ठीक है, मदर ने ब्लड दिया अम्बिलिकल वेन के जरिए। अम्बिलिकल वेन में कौन सा ब्लड है? ऑक्सीजनेटेड। अब ये ऑक्सीजन वाला ब्लड वहां से जाएगा वेनस डक्टस में।
डक्टस।
So the question is this that what is the venous ductus, कि वेनस डक्टस क्या होती है? वेनस डक्टस एक वेसल है, ठीक है। अब ये वेसल क्या करती है कि यहां वैसे अम्बिलिकल वेन से ब्लड को जाना चाहिए था लिवर में, फिर लिवर से राइट एट्रियम में, ठीक है। सारा ये मैं इसको साफ कर देता हूँ, सारा अजीब गरीब हो गया। चलो जी मैं इसको फिर स्केच कर लेता हूँ। यहाँ पे आपका लिवर है, लेट्स सपोज लिवर है, ठीक है। अब ब्लड को अम्बिलिकल वेन, ये अम्बिलिकल वेन, ठीक है, अम्बिलिकल वेन से कहां जाना चाहिए था? लिवर में, फिर लिवर से राइट एट्रियम में, लिवर से राइट एट्रियम में, लेकिन बीच में आपकी क्या आ जाती है? वेनस डक्टस। क्या आ जाती है? वेनस डक्टस। ये भी वेसल है, ये अम्बिलिकल वेन से ब्लड को पकड़ लेती है और ये लिवर को बाईपास करती है, यानी लिवर के पास ब्लड नहीं जाने देती और डायरेक्ट किस में आके डालती है? राइट एट्रियम में। अब समझ आ गया वेनस डक्टस। अब जब ब्लड राइट एट्रियम में आता है तो यहां पर एक छोटा सा सुराख रह गया था, कौन सा? फोरामेन ओवेल। अभी बच्चे का ये Heart है, ठीक है, छोटे बच्चे का Heart है। हमने कहा इसमें छोटा सा फोरामेन ओवेल रह गया। जब ये ब्लड यहां पे आएगा तो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तो ये राइट एट्रियम में ब्लड आया, ठीक है, तो ये राइट एट्रियम से ब्लड मूव करता है राइट लेफ्ट एट्रियम में। क्यों मूव करेगा? क्योंकि यहां पर प्रेशर क्या होगा? ज्यादा। ये जो प्रेशर आ रहा है, जिस प्रेशर के साथ ब्लड आ रहा है, तो राइट एट्रियम में प्रेशर क्या होगा? ज्यादा, और इस प्रेशर के साथ ब्लड मूव करके कहां जाएगा? लेफ्ट एट्रियम में। ब्लड कौन सा है? ऑक्सीजनेटेड। यहां से ये जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल से, और लेफ्ट वेंट्रिकल से कहां जाएगा? सिस्टमिक एरिया में, बच्चे के सिस्टमिक एरिया में। उसके टिश्यूज को क्या होगी? ब्लड सप्लाई होगी। तो समझ आ गया कि ये फोरामेन ओवेल क्यों रह गया है। तो मैं इसको रिपीट करूं दोबारा, इस वाले को रिपीट करने की जरूरत है?
नहीं।
चले मैं फिर भी एक बार रिपीट कर देता हूँ, क्योंकि जूम पे रिक्वेस्ट आई है कि सर एक बार रिपीट कर दे। ये है कि ये मदर से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया अम्बिलिकल वेन में, फिर अम्बिलिकल वेन से इसको लिवर में जाना चाहिए था, नहीं, यहाँ पर वेनस डक्टस होती है, ये इसको बाईपास करती है और ब्लड डालती है राइट एट्रियम में, और ये राइट एट्रियम से ब्लड शिफ्ट होता है इस फोरामेन ओवेल के जरिए लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल से और लेफ्ट वेंट्रिकल से सिस्टमिक एरिया में चला जाता है। ठीक है, तो ये फोरामेन ओवेल इसीलिए रह जाता है क्योंकि उसने ये ये सारा कवर करना होता है, राइट टू लेफ्ट शंट इससे जो है ना कवर होता है। ठीक है, तो यहाँ तक आई होप आपको समझ आ गया होगा कि septum primum, septum foramen, foramen secundum और सेप्टम सेकेंडम क्या होता है। ठीक है, और फोरामेन ओवेल क्या होता है और ये कैसे बनता है और एंडोकार्डियल कुशन क्या होता है, ये भी आई होप आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्या होता है नंबर फाइव पे, नंबर फाइव पे ये होता है कि आपका फोरामेन ओवेल क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। ठीक है, नंबर फाइव पे फोरामेन ओवेल क्या होता है, क्लोज हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपका जो ये ऊपर से क्या आ रहा था, septum primum, sorry septum secundum, और नीचे क्या था, यहाँ पे मैं समझा देता हूँ, ये एंडोकार्डियल क्वेश्चन, ये क्या था आपका सेप्टम प्राइमम, ऊपर से क्या आ रहा था सेप्टम सेकेंडम, ये फुल्ली तौर पर आपस में क्या कर जाते हैं, मिल जाते हैं। तो फिर आपका जो फोरामेन ओवेल होता है वो क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। लेकिन फोरामेन ओवेल कब क्लोज होता है, after birth, up to three month. जब बच्चे की बर्थ हो जाती है उसके ऑलमोस्ट थ्री मंथ बाद जो है ना ये फोरामेन ओवेल क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। तो डीजनरेटिंग सेप्टम प्राइमम, ये पीछे जो एक सेप्टम प्राइमम ये वाला टूटा था, ये डीजनरेट होता है और ये क्या हो जाता है, गायब हो जाता है। ठीक है, तो ये आपका मुकम्मल क्या बन जाएगा, इस तरह मुकम्मल एक एट्रियल सेप्टम बन जाएगा। ठीक है, तो इस तरह आपके जो बीच में जो सुराख थे वो सारे खत्म हो गए, और ये ये Heart का चैम्बर था, ये एंडोकार्डियल कुशन था, तो यहाँ पर मुकम्मल क्या बन जाएगा, सेप्टम बन जाएगा। क्या बन जाएगा, septum, that is called atrial septum. तो हो गए दोनों आपके एट्रिया सेपरेट हो गए, सेपरेट हो गए, तो इस तरह आपकी एट्रियल की septation होती है। ठीक है, अब रीडिंग कर लेते हैं जितनी रह गई है। Number five, remaining portion of septum primum forms the one way valve of the foramen ovale. तो ये जो था, ये और ये, ये वन वे फोरामेन ओवेल बन जाएगा, यानी ये ब्लड को वन वे मूव कराएगा। ब्लड राइट से लेफ्ट तो जा सकता है लेकिन लेफ्ट से राइट नहीं आ सकता। ये एक वाल्व की तरह काम करेगा, जैसे एक वाल्व काम करता है कि यूनिडायरेक्शनल ब्लड फ्लो क्या करेगा, ये कंट्रोल करेगा। समझ आ गई है। Number six, septum primum closes against septum secundum sealing the foramen ovale soon after birth because of, क्यों क्यों ये बंद होता है बर्थ के बाद? क्योंकि आपको पता है बर्थ के बाद बर्थ के बाद जो हमारा जो लेफ्ट एट्रियम होता है उसका प्रेशर क्या होता है? ज्यादा। लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर भी क्या होता है? ज्यादा। और राइट एट्रियम का प्रेशर कम, लेफ्ट लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर भी क्या होता है? कम होता है। ये तो आपको सिंपल सा पता है ना कि आपके Heart के लेफ्ट साइड का जो प्रेशर होता है वो ज्यादा और राइट साइड का प्रेशर क्या होता है? कम होता है। अगर नहीं पता तो बिलीव मी, यकीन कर लें कि लेफ्ट लेफ्ट साइड पे जो प्रेशर होता है वो ज्यादा होता है और राइट साइड पे क्या होता है? कम होता है। इसको डिटेल में हम जब इसकी फिजियो पढ़ेंगे सीवीएस की, तो उसमें मैं आपको समझा दूंगा कि क्यों ज्यादा होता है और कैसे ज्यादा होता है। ठीक है। और जब ये ज्यादा होता है तो यहाँ पर सुराख था, इस सुराख से ब्लड इस तरफ आ रहा था ना, अब जब प्रेशर इधर बढ़ेगा तो ब्लड इधर जाना चाहेगा ऐसे ना, लेकिन ये जो फोरामेन ओवेल था ये तो यूनिडायरेक्शनल ब्लड को कंट्रोल करता है, ये तो ब्लड को सिर्फ इस तरफ जाने देता है। अब ब्लड इस तरफ आना चाह रहा है क्योंकि यहाँ पर प्रेशर बढ़ गया है, तो ये ब्लड इस तरफ नहीं आएगा, इसलिए वाल्व क्या हो जाएगा, ये जो फोरामेन था ये क्या हो जाएगा? क्लोज। तो इस तरह आपके एट्रिया क्या हो जाएंगे? सेप्टेट हो जाएंगे। ठीक है, समझ आ गया है? कोई क्वेश्चन हो तो बता दे या रिपीट करना हो तो बता दे। समझ आ गया? Septum secundum and septum primum fuse during infancy, early childhood, forming the atrial septum. ठीक है, वो क्या करता है? वो सिंपल सी बात कह रहा है कि ऐसे एंडोकार्डियल क्वेश्चन, ये सेप्टम प्राइमम था, ये सेप्टम सेकंडम, ये आपस में मिल जाएंगे और क्या बना देंगे? एट्रियल सेप्टम। ये एट्रिया, ये एट्रिया, तो क्या बन जाएगा? एट्रियल सेप्टम, यानी दोनों एट्रियस के दरमियान वाला जो सेप्टम है that is called atrial septum, जो इनको क्या कर देगा? सेपरेट कर देगा। समझ आ गया? पक्की बात है? या एक बार फिर रिपीट करने की जरूरत तो नहीं है? है डॉक्टर साहब? जूम पे किसी बच्चे का कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकता है, अगर रिपीट करना चाहता हो तो पूछ सकता है, कह सकता है। चले खैर, I hope so that कि क्वेश्चन होना तो नहीं चाहिए। चले, इसकी एक डिजीज है पेटेंट फोरामेन ओवेल। पेटेंट का मतलब है खुला रह जाना, पेटेंट का मतलब है खुला रह जाना। फोरामेन ओवेल अगर खुला रह जाए तो क्या होता है? Caused by failure of septum primum and septum secundum to fuse after birth. चले जी, मुझे आप बताएं कि ये ये था, ये एंडोकार्डियल क्वेश्चन, ये सेप्टम प्राइमम, ये सेप्टम सेकंडम। अगर सेप्टम सेकंडम और सेप्टम प्राइमम आपस में फ्यूज ना हो, आपस में फ्यूज ना हो, तो यहां पर जो फोरामेन ओवेल था, फोरामेन ओवेल, ये क्लोज होगा? ये क्लोज होगा नहीं। आपका ये एट्रियल सेप्टम सही तरह से बनेगा? नहीं बनेगा। तो ये आपका बीच में क्या रह जाता है? सुराख रह जाता है। यहाँ पर क्या रह जाता है? सुराख। ये हमारे कहते हैं ना कि जिनको मेडिकल का पता नहीं होता, सिंपल से बंदा जब कहते हैं कि बच्चे का ऑपरेट हुआ है तो कहते हैं किस चीज का ऑपरेट हुआ है, तो कहते हैं जी इसको, इसके दिल में ना सुराख था, तो इसके दिल का सुराख का ऑपरेट हुआ पड़ा है, तो वो ये वाला सुराख उसका रह जाता है, ये पेटेंट फोरामेन ओवेल। जो फोरामेन ओवेल क्लोज होना था वो फोरामेन ओवेल क्लोज नहीं होता, तो यहाँ पर सुराख रह जाता है, उसको हम बोलते हैं पेटेंट फोरामेन ओवेल। तो ये बर्थ के बाद सेप्टम प्राइमम और सेप्टम सेकेंडम आपस में नहीं मिलते, सेप्टम प्राइमम और सेप्टम सेकेंडम आपस में नहीं मिलते, तो ये फोरामेन ओवेल पेटेंट रह जाता है। इसका इफेक्ट क्या होता है? चलो जी अब आप मुझे बताएं, ये सुराख खुला रह गया, ये सुराख खुला रह गया, ये, ये यहाँ पर सुराख रह गया। अच्छा, अब आपके लेफ्ट एट्रियम में प्रेशर ज्यादा है और लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रेशर कम है। एक तो ये तो प्रेशर यहाँ से, सॉरी लेफ्ट एट्रियम में प्रेशर ज्यादा है और राइट एट्रियम में प्रेशर कम है, तो ब्लड यहाँ से यहाँ मूव कर सकता है। ठीक है, पहली कंडीशन ये हो गई कि ये आपका खुला रहता है। समझ आ गया कि पेटेंट फोरामेन ओवेल क्या होता है कि नहीं समझ आया? रिपीट करने की जरूरत है नहीं। चलें जी, can lead to paradoxical emboli. अब ये पैराडॉक्सिकल एम्बोलाई क्या होती है? अब, अब एक चीज होती है, एक चीज होती है थ्रम्बस। थ्रम्बस क्या होता है? हम कहते हैं कि blood clot formation in the blood vessels is, is called thrombus. But do you really know that कि व्हाट इज थ्रम्बस? थ्रम्बस हमारे, अ, कौन सी वेसल्स में होता है? वेन्स में होता है कि आर्टरीज में होता है? डॉक्टर अलीशान, वेन्स में होता है। आपके वेन्स में अगर कोई ब्लड क्लॉट बने that is called thrombus, that is called thrombus. Thrombus कभी आपकी आर्टरीज में नहीं बनता। ब्लड क्लॉट जब वेन्स में होता है दैट इज कॉल्ड थ्रम्बस। लेकिन अगर यही ब्लड क्लॉट मूव करना शुरू हो जाए, now it is called embolism, now it is called embolism और इट इज कॉल्ड एम्बोली। ठीक है, अब बेसिकली क्या होता है कि आपका ये जो एम्बोलिज्म होता है, ये थ्रम्बस होता है, ये कहां रहता है? वेन्स में रहता है। ठीक है, अब नॉर्मल Heart में क्या होता है? नॉर्मल Heart में, नॉर्मल Heart में यह है कि आपके ये एट्रिया है, ये वेंट्रिकल्स हैं। अब यहां से सुपीरियर वेना कैवा और इंफीरियर वेना कैवा के थ्रू ब्लड यहां पे आया और इस ब्लड में क्या था? ब्लड क्लॉट था, एम्बोलिज्म था। अब ये एम्बोलिज्म यहां से मूव करके कहां जाता है? राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में, और राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी, पल्मोनरी आर्टरी के जरिए कहां चला जाएगा? आपके लंग्स में। कहां चला जाएगा? लंग्स में। और ये लंग्स में जाके फिल्टर हो जाता है वहां पर। ठीक है, लेकिन अब प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है? बच्चे को प्रॉब्लम है कि यहां पर ये क्या है, उसका पेटेंट है। जब यहां से राइट एट्रियम में ये एम्बोलिज्म आएगा ये, तो ये यहां से मूव करके कहां चला जाएगा? कहां चला जाएगा? राइट लेफ्ट एट्रियम में। अब लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में चला जाएगा। कहां चला जाएगा? एओर्टा में। अब, अब, अब आप बात समझने की, अब ये वाले समझ, अब यहां पे समझने वाली बात है कि आपका ब्लड क्लॉट कहां पे था, एम्बोलिज्म कहां पे था? वेन्स में, होता भी वेन्स में है, लेकिन ब्लड क्लॉट वेन्स से मूव करके कहां आ गया है? आर्टरीज में आ गया है। This is called paradoxical emboli. This is called paradoxical emboli. I hope आपको समझ आ गया होगा। मैं एक बार फिर इसको रिपीट कर देता हूं कि नॉर्मली क्या होता है कि आपका जो ब्लड क्लॉट या फिर थ्रोम्बस एम्बोलिज्म जो बनता है वो वेन्स में बनता है, और अगर Heart नॉर्मल हो तो ये यहां से मूव करता हुआ राइट एट्रिया से राइट वेंट्रिकल में और राइट वेंट्रिकल से लंग्स में चला जाता है, ठीक है, और वहां पे ये फिल्टर हो जाता है। लेकिन अगर, अगर आपका ये जो है ना पेटेंट रह जाए, बच्चे का ये फोरामेन ओवेल पेटेंट रह जाए, तो यहां से ये ब्लड क्लॉट आता है राइट एट्रिया से राइट लेफ्ट एट्रिया में, या इसके जरिए मूव करता हुआ लेफ्ट एट्रिया से लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से मूव करके कहां चला जाता है, आर्टरीज में। अब इस ब्लड क्लॉट का वेन्स से मूव करके सिस्टेमिक में आ जाना, ये सिस्टमिक सर्कुलेशन है ना जो बॉडी की तरफ जा रही है, या फिर आर्टरीज में आ जाना इज कॉल्ड पैराडॉक्सिकल एम्बोलाई। समझ आ गया? पक्की बात है? किसी को समझ ना आया, जूम पे भी किसी बच्चे को समझ ना आया तो वो हाथ खड़ा कर सकता है। जूम पे आप मुझे टेक्स्ट करते रहे, ठीक है। आपकी वॉइस मुझे सुनाई नहीं देगी क्योंकि मैंने एयरफोन्स नहीं लगाए हुए, सो आप टेक्स्ट करते रहें तो मुझे, मैं आपके टेक्स्ट पढ़ता रहूंगा। अगर कोई आपका क्वेश्चन हो या कुछ रिपीट करना हो तो कुछ समझ ना आ रहा हो तो देखिए इसकी रीडिंग करते हैं। Can lead to paradoxical emboli, मतलब वेनस थ्रोम्बो एम्बोलाई, जो वेन्स में थ्रोम्बस या एम्बोलाई बना है, entering the systemic arterial circulation, वो आर्टीरियल सर्कुलेशन में चला गया है। As can occur in ASD. ASD होता है arterial septal defect, arterial septal defect मतलब कि ये, ये आपका Heart था, ये एंडोकार्डियल कुशन था, और ये सेप्टम प्राइमम और सेप्टम सेकेंडम के मिलने से क्या बना था, आर्टीरियल सेप्टम बना था। अगर इसमें डिफेक्ट हो और बीच में होल रह जाए तो इसे कहते हैं आर्टीरियल सेप्टल डिफेक्ट, इसे बोलते हैं पेटेंट फोरामेन ओवेल बोलते हैं, और इसमें पैराडॉक्सिकल एम्बोलाई होता है। मेरे ख्याल में आसान था, कुछ मुश्किल नहीं था। अब आपके जो है ना दो एट्रिया बन चुके हैं। लेट मी सी दैट कि आपकी कोई चीज़ रह तो नहीं गई है, ठीक है। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं इस बीच में, मैं देख लूँ जहाँ तक अपने नोट्स से कि आपकी कोई चीज़ रह तो नहीं गई। मेरे ख्याल में आपकी सारी चीज़ें कवर हो गई है, ठीक है, कुछ भी नहीं रहा। और ये कॉन्जेनिटल, ये, ये डिफेक्ट कॉन्जेनिटल होता है, मतलब जब बच्चा पैदा होता है तो उस वक्त ये बच्चे के अंदर ये वाला, ये वाला चीज़ होती है, ठीक है। चले जी, इसको रिपीट करने की जरूरत है एक बार? नहीं जरूरत। चले जी आगे मूव करते हैं। ये अब आपका Heart पहले एक ट्यूब थी, अब उसके एट्रिया तो बन चुके हैं, अब हमने क्या बनाने हैं उसके वेंट्रिकल्स। अब वेंट्रिकल्स की septation किस तरह होती है, उनकी सेपरेशन किस तरह होती है, उस तरफ, उधर उस तरफ हम मूव करते हैं, ठीक है। डॉक्टर अजाब, अब वेंट्रिकल्स को देखते हैं कि वेंट्रिकल्स की septation किस तरह होती है। तो वेंट्रिकल्स की septation बिल्कुल आसान सी है। इसमें सबसे पहली चीज जो बनती है वो आपकी यहाँ पे बनती है नीचे से मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। नीचे ये ये क्या है? मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। इसको मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम क्यों कहते हैं? क्योंकि ये मसल्स का बना हुआ होता है और ये इंटरवेंट्रिकुलर मतलब वेंट्रिकुलर के दरमियान में है, सेप्टम है, तो इसको बोलते हैं मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। तो सबसे पहले चीज मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम बनेगा। दूसरी चीज आपका एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम बनेगा। एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम ये वाला है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये सारा आपका क्या है? एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम। ये, ये, ये और ये, ये आपका क्या है? एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम। नीचे से क्या बना आपका? मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, ऊपर से बना आपका एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम, बीच में क्या रह गया? ये होल। इस होल को बोलते हैं इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन, इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन, क्योंकि ये दो वेंट्रिकुलर के दरमियान में सुराख है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन बोलते हैं। ये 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 यहाँ पर ये जो बना हुआ है, ये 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 पता है कहाँ पे, ये देखें, ये दो आपके ऊपर एट्रिया बन चुके हैं, ये दो वेंट्रिकल्स। अब नीचे से क्या बनता है आपका? मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, और ऊपर से जहां पे आपकी वो होती है, क्या होती है आपके एओर्टा और वो बनते हैं, जहां से आपके एओर्टा और आपके पल्मोनरी ट्रंक जो होता है उस वाली जगह पर आपका क्या बनता है? एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम, एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम। ये सेप्टम रोटेट करता है, ऐसे ऐसे रोटेट करेगा, ऐसे रोटेट करेगा, ऐसे रोटेट, यानी फ्यूज करेगा अपने आप को, थोड़ा सा ऐसे बल देगा, ऐसे ऐसे बल देगा, फ्यूज थोड़ा सा, ये रोटेट करेगा और रोटेट ऊपर से ये बना, नीचे से ये बना मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, ऊपर से बना एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम, तो बीच में जो सुराख है इसको बोलते हैं इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन, इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन। समझ आ गया? अब ये रोटेट करेगा ऊपर वाला और आके इसके साथ क्या कर जाएगा? फ्यूज। तो जो फोरामेन इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन था वो क्या हो जाएगा? डिसअपियर हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा? डिसअपियर हो जाएगा। तो ये जो सेप्टम बन गया है, अब इस सेप्टम को बोलते हैं membranous interventricular septum, membranous interventricular septum बन गया ये। और जब मेम्ब्रेनस इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम बनेगा तो मेरे ख्याल में दोनों वेंट्रिकल क्या हो गए? सेपरेट हो गए। तो इस तरह आपके वेंट्रिकल की क्या होती है?
सेपरेशन।
septation होती है, उसकी सेपरेशन होती है, septation या सेपरेशन। मैं एक बार फिर समझा देता हूँ, एक, एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, क्योंकि जूम पे टेक्स्ट आया कि सर एक बार फिर रिपीट कर दे। ये देखें, नीचे से सबसे पहले क्या बनता है? मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, और ऊपर से क्या बनता है? एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम। बीच में होल रह जाता है, इस होल को क्या बोलते हैं? इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन। अब ऊपर से ऊपर से आपका जो एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम है ये रोटेट करेगा और मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम के साथ आके फ्यूज कर जाएगा ये ऐसे। तो न्यू जो सेप्टम बनेगा that is called membranous interventricular septum. अब आपका इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन डिसअपियर हो गया और ये मुकम्मल क्या बन गया? सेप्टम बन गया। तो आपका वेंट्रिकल्स क्या हो जाएंगे? सेपरेट हो जाएंगे। ठीक है, समझ आ गया है?
चलें इसकी रीडिंग कर लेते हैं। Muscular interventricular septum forms, opening is called interventricular foramen. ये वाला ओपनिंग, ये वाला ओपनिंग। अच्छा, aorticopulmonary septum rotates and fuses with the muscular interventricular septum to form the membranous interventricular septum. ये बन जाएगा membranous interventricular septum, closing the interventricular foramen. जब ये बनेगा तो जो फोरामेन है ये क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। समझ आ गया? तो ये आपकी वेंट्रिकल्स की क्या होती है, septation. आसान सा था। अब ये था, यहाँ पे एंडोकार्डियल कुशन है, ये बीच में ये एट्रियल सेप्टम बन गया और ये वेंट्रिकुलर सेप्टम बन गया है। अब एट्रिया एट्रिया से अलग हो गया, वेंट्रिकल वेंट्रिकल से अलग हो गया, लेकिन ये एट्रिया वेंट्रिकल से अलग नहीं हुए। ठीक है, अब हम इनको अलग करते हैं। ये अलग कैसे होता है, अब याद करें मैंने पीछे बताया है एट्रियल septation में कि यहाँ पे बीच में क्या होता है, एंडोकार्डियल कुशन होता है। अब यहाँ पे एंडोकार्डियल कुशन होता है और यहाँ पे आपकी क्या होती है, कैनाल्स होती हैं। कौन सी कैनाल्स, ये देखें एट्रियोवेंट्रिकुलर कैनाल्स होती हैं, यहाँ पे एट्रियोवेंट्रिकुलर कैनाल्स होती हैं। अब आपका जो एंडोकार्डियल कुशन है, ये एंडोकार्डियल कुशन ग्रो करेगा इधर से इस तरफ और इधर से इस तरफ। जब एंडोकार्डियल कुशन ग्रो करेगा तो वो एट्रिया और वेंट्रिकल को क्या कर देगा, सेपरेट कर देगा। क्या कर देगा, सेपरेट। और जहां पर आपकी एट्रियोवेंट्रिकुलर कैनाल्स थी यहां पर वो वाल्व लगा देगा। राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल के दरमियान कौन सा वाल्व होता है, ट्राइकस्पिड वाल्व, ट्राइकस्पिड वाल्व। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, ट्राइकस्पिड वाल्व। और यहाँ पर जो लेफ्ट साइड पे यहाँ पे कौन सा वाल्व बन जाएगा, माइट्रल वाल्व बन जाएगा। कौन सा वाल्व बन जाएगा, माइट्रल वाल्व। देखिए सिंपल सी चीज थी, सिंपल सी चीज थी, कौन सी भला कि ये बीच में क्या है, एंडोकार्डियल कुशन है और यहाँ पर क्या है, एट्रियोवेंट्रिकुलर कैनाल्स है। अब आपका यही जो एंडोकार्डियल कुशन है ये ग्रो करेगा इधर से इस तरफ, इधर से इस तरफ। जब ये ग्रो करेगा तो पहली बात तो ये कि ये एट्रिया को वेंट्रिकल से अलग कर देगा, एट्रिया को वेंट्रिकल से अलग कर देगा। और दूसरी चीज ये कि ये जहां पर जो एट्रियोवेंट्रिकुलर कैनाल्स थे ये राइट साइड पे इसको ट्राइकस्पिड वाल्व बना देगा और लेफ्ट साइड पे इसको क्या बना देगा, माइट्रल वाल्व बना देगा। तो इस तरह आपके ट्राइकस्पिड और माइट्रल वाल्व बन गए। ठीक है, तो एंडोकार्डियल कुशन ने किस किस चीज में अपने आप को हिस्सा लिया है, एंडोकार्डियल कुशन ने इसको भी डिवाइड करने में हिस्सा लिया था। ठीक है, वो हमने कहा था सेप्टम प्राइमम इसकी तरफ एंडोकार्डियल कुशन की तरफ मूव करता है। एंडोकार्डियल कुशन ने इसमें भी हिस्सा लिया क्योंकि ये आपका जो है ना वो फ्यूज करके मिलता है। एंडोकार्डियल कुशन ने इनको भी अलग करने में हिस्सा लिया एट्रिया को वेंट्रिकल से, और एंडोकार्डियल कुशन ने आपके जो ट्राइकस्पिड वाल्व थे और माइट्रल वाल्व थे उनको बनाने में भी हिस्सा लिया। और यही आपका जो एंडोकार्डियल कुशन होता है ये राइट वेंट्रिकल से क्या निकलता होता है, पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी आर्टरी पे वाल्व होता है पल्मोनरी वाल्व। यही एंडोकार्डियल कुशन इस पल्मोनरी वाल्व को बनाने में भी हिस्सा लेता है। अब यहां से लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या निकलता है, एओर्टा। अब एओर्टा के ऊपर वाल्व होता है एओर्टिक वाल्व। यही एंडोकार्डियल कुशन एओर्टिक वाल्व बनाने में भी काम लेता है।
ठीक है, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, आखिरी बार रिपीट कर रहा हूं कि एंडोकार्डियल जो कुशन है ये एट्रिया बनाने में भी काम आता है, एट्रियल सेप्टम बनाने में भी काम आता है, वेंट्रिकुलर सेप्टम बनाने में भी काम आता है, एट्रिया को वेंट्रिकल से अलग करने में भी काम आता है, ट्राइकस्पिड वाल्व बनाने में भी काम आता है, माइट्रल वाल्व बनाने में भी काम आता है, और ये आपका पल्मोनरी वाल्व बनाने में भी काम आता है और एओर्टिक वाल्व बनाने में भी काम आता है। ठीक है, समझ आ गया। अब यहां पर एक डिफेक्ट होता है, वो कौन सा डिफेक्ट होता है कि उसको बोलते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर कैनाल डिफेक्ट। ये यहां पर ये कैनाल्स हैं, अब इन कैनाल्स की मदद से वाल्व बनने होते हैं, यहां पर ट्राइकस्पिड वाल्व और यहां पर माइट्रल वाल्व। अगर, अगर अब आपका ये जो एट्रियो, एट्रियोवेंट्रिकुलर कैनाल्स हैं यहां पर एंडोकार्डियल कुशन सही तरह से ना आए और आपके एट्रियोवेंट्रिकुलर कैनाल्स में डिफेक्ट हो तो दो वाल्व बनने की बजाय एक वाल्व बन जाता है। कैसे भला? दो वाल्व बनने की बजाय यहां पर एक, एक ही वाल्व बन जाता है, ये कॉमन वाल्व है। इसको बोलते हैं atrioventricular canal defect, atrioventricular canal defect, क्योंकि यहां पर जो कैनाल्स थी उन कैनाल से अलग-अलग वाल्व बनना था, यहां पर माइट्रल वाल्व बनना था, यहां पर ट्राइकस्पिड वाल्व बनना था, तो ये अलग-अलग वाल्व बनने की बजाय एक ही वाल्व बन गया है, therefore it is called atrioventricular canal defect. तो इसमें कॉमन वाल्व बन जाता है। So I hope so that कि आपको समझ आ गया होगा ये, कि नहीं समझ आया। Growth of endocardial cushion separates atria from ventricles and contributes to both atrial septation and membranous portion of the interventricular. इसमें भी काम आता है, ठीक है, और एट्रियल सेप्टम में भी काम आता है, और आपके ट्राइकस्पिड वाल्व, बाइकस्पिड वाल्व और इसके अलावा एट्रिया को वेंट्रिकल से सेपरेट करता है, और मैंने आपको बताया कि एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व में भी ये काम आता है। अच्छा, ventricular septal defect, most common congenital heart anomaly, usually occurs in membranous septum. ये जो सेप्टम है, ये ऊपर से क्या आता है, एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम, और नीचे से मस्कुलर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। अगर ये सही तरह से आपस में फ्यूज ना करें तो यहां दरमियान में सुराख रह जाएगा ना, कौन सा सुराख, इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन, ये पेटेंट रह जाएगा। सो इसको बोलते हैं आपका ventricular septal defect, ventricular septal defect. तो यहां पे ये सुराख रह जाएगा, that is called ventricular septal defect. I hope आपको समझ आ गया होगा एट्रियल septation और वेंट्रिकुलर septation. पहले देखिए हमारी ट्यूब थी इस तरह, फिर दरमियान से क्या बना, एट्रियल सेप्टम, एंडोकार्डियल कुशन, फिर वेंट्रिकुलर सेप्टम बना, फिर यहां से एंडोकार्डियल कुशन इस तरफ मूव किया और यहां पर ट्राइकस्पिड वाल्व, माइट्रल वाल्व, और यहां पर आपका एओर्टिक वाल्व और यहां पर आपका पल्मोनरी वाल्व बन गया। तो देखिए Heart के कितने चैम्बर्स बन गए, चार चैम्बर्स बन गए। उनकी क्या हो गई है, septation हो गई, सेपरेशन हो गई है। ट्यूब थी एक और उसकी क्या हो गए, चार चैम्बर्स बन गए। समझ आ गया, पक्की बात है।
चलें जी आगे मूव करूं मैं। आगे है आउटफ्लो ट्रैक्ट फॉर्मेशन। अब सबसे पहली बात कि ये आउटफ्लो ट्रैक्ट कौन से होते हैं, तो आप देखते हैं कि ये एट्रिया, ये वेंट्रिकल्स, तो आपके राइट वेंट्रिकल से क्या निकलता है? पल्मोनरी ट्रंक, पल्मोनरी आर्टरी, और आपके लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या निकलता है? एओल्टा। ये एओल्टा और pulmonary artery are called outflow, outflow tract, जो दिल से चीजों को आउटफ्लो कर रहे हैं, मतलब वहां से बाहर लेके जा रहे हैं, ये आउटफ्लो ट्रैक्ट कहलाते हैं। अब ये आउटफ्लो ट्रैक्ट कैसे बनते हैं ये हमने देखना है, ठीक है। सबसे पहले आप देखें neural crest and endocardial cells migration. ये जो दोनों सेल्स हैं, endocardial cells and neural crest cells, दोनों जो है ना एम्ब्रियोनिक सेल्स होते हैं। कौन से? एम्ब्रियोनिक सेल्स। जब आपको एम्ब्रियो बन रहा होता है, वो एम्ब्रियो के जो सेल्स होते हैं उनको बोलते हैं neural crest cells and endocardial cells. अब यही आपके न्यूरल क्रस्ट सेल्स और एंडोकार्डियल सेल्स क्या बनाते होते हैं? ट्रंकल एंड बल्बर रिजेस। अब आप कहेंगे ट्रंकल एंड बल्बर रिजेस क्या होती हैं, इसको हम यहाँ पे समझते हैं। देखें ऊपर की तरफ आपकी होती है, देखें मेरी बात सुने, ये सॉरी ये ये आपका ये आपका क्या हो गया? एट्रिया, ये आपके वेंट्रिकल्स। अब इन दोनों में से जो नाली निकलती है ऊपर की तरफ निकलती है ना, आगे की तरफ पीछे की तरफ, या मैं बना नहीं पा रहा, ठीक है, चले इसको मैं यहाँ पे नहीं बताता तो यहाँ पे मैं इसको ऐसे बना देता हूँ, ठीक है, ऐसे निकलती है ना नाली। अब इस नाली में क्या होता है, इस नाली को हमने सेपरेट करना है, ये पहले एक कॉमन नाली निकलती है, ठीक है। अब इस नाली को हमने सेपरेट करना है कि इसमें से हमने पल्मोनरी ट्रंक को अलग करना है और इसमें से हमने एओर्टा को क्या करना है, अलग करना है। अब ये हम इसको अलग कैसे करते हैं, तो देखें दो चीजें होती हैं इनमें, पहले तो ये कॉमन सा होता है, फिर इसमें नीचे की तरफ होता है बल्बर रिजेस, ये बल्बर रिजेस, और ऊपर की तरफ आपका ये वाला, ये वाला क्या होता है, ट्रंकल रिजेस। दो होती है, ये न्यूरल क्रस्ट सेल्स की माइग्रेशन से बनती है, ट्रंकल रिजेस और बल्बर रिजेस। नीचे की तरफ आपका बल्बर रिजेस, ऊपर की तरफ आपका ट्रंकल रिजेस। अब मैं इसको फिर स्केच करता हूं, यहां पर ये आपका ऊपर से ट्रंकल रिजेस और यहां पर नीचे से बल्बर रिजेस, ये दोनों रोटेट करते हैं और आपस में क्या कर जाते हैं, फ्यूज कर जाते हैं। जब ये दोनों रोटेट करते हैं और आपस में फ्यूज कर जाते हैं तो इससे बनता है इओल्टिको पल्मोनरी सेप्टम। क्या बन जाता है, इओल्टिको पल्मोनरी सेप्टम। ये इओल्टिको पल्मोनरी सेप्टम जब यहाँ बीच में बनता है तो ये दो पाइप्स अलग अलग हो गए, है ना, दो पाइप्स क्या हो गए, सेपरेट हो गए, इनकी सेपरेशन हो गई। अब एक बन जाएगा इओल्टा, एक बन जाएगा पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है। तो इस तरह इसके पाइप्स क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। ये देखिए मैं फिर रिपीट कर रहा हूं कि ऊपर से ट्रंकल रिजेस और नीचे से बल्बर रिजेस फ्यूज करते हैं और आपस में मिल जाते हैं। और ये जो देखें ये सिंपल एक कम पैप आ रहा है, अब ये पैप दरमियान में क्या हो जाएगा, सेपरेट, एक पैप इओल्टा बन जाएगा, एक पैप क्या बन जाएगा आपका पल्मोनरी आर्टरी बन जाएगा। ठीक है, तो यही बात वो कहता है। क्या कहता है कि truncal and bulbar ridges that spiral and fuse to form a aorticopulmonary septum. क्या कहता है, ये एट्रिया, ये वेंट्रिकल्स, कि ये कॉमन जो पाइप था इसके बीच में ये बन गया आपका, क्या बन गया, एओर्टिकोपल्मोनरी सेप्टम। और ये क्या बना देता है आपका, एक बना देता है असेंडिंग एओर्टा और दूसरा बन जाता है पल्मोनरी ट्रंक। तो एक बन गया पल्मोनरी ट्रंक, एक बन गया असेंडिंग एओर्टा। पहले कॉमन थे, अब दोनों क्या हो गए, सेपरेट हो गए। समझ आ गया, समझ आ गया डॉक्टर साहब? और जूम पे किसी का कोई क्वेश्चन हो या रिपीट कराना हो किसी ने तो मुझे बता दे। चलें जी, जल्दी रिस्पॉन्स क्या करें मुझे, ताकि मैं आगे बढ़ा करूं। चलें, इसमें ये जो बताने जा रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है, इसको गौर से सुन लें। USMLE के एमसीक्यूज है। कोनोट्रंकल एबनॉर्मेलिटीज, मतलब आपका ये जो एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम बना है, अगर ये ना बने, ये ना बने, ये सेप्टम की फॉर्मेशन में कोई एबनॉर्मेलिटी हो associated with failure of neural crest cells to migrate, ये नहीं बना, ये नहीं बना, क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है ट्रंकल और बल्बर रिजेस नहीं बने होंगे, है ना, क्योंकि ये अगर कॉमन फ्लो था तो ऊपर से ट्रंकल और नीचे से बल्बर रिजेस, ये आपस में मिलते हैं तो ये बनता है सेप्टम, एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम। मतलब ये नहीं बना तो मतलब इन दोनों में डिफेक्ट होगा। अब ये दोनों कैसे बनते हैं? न्यूरल क्रेस्ट सेल्स की माइग्रेशन से। अगर न्यूरल क्रेस्ट सेल्स माइग्रेट नहीं करेंगे तो मतलब आपका एओर्टिको पल्मोनरी सेप्टम नहीं बनेगा। तो क्वेश्चन आता है कि न्यूरल क्रेस्ट सेल्स की माइग्रेशन ना हो, न्यूरल क्रेस्ट सेल्स की माइग्रेशन में फेलियर हो, तो आपको कौन कौन सी डिजीज होती है? सबसे पहले आपका नाम आना चाहिए परसिस्टेंट ट्रंकस आर्टेरियोसस। क्या मतलब होता है? मतलब ये होता है कि ये अलग अलग नहीं होते, पल्मोनरी ट्रंक और एओर्टा अलग अलग नहीं होते, बल्कि ये क्या, ये फेलियर टू डिवाइड, ये डिवाइड नहीं हो सकते, ठीक है, ये एक ही रह जाते हैं। समझ आ गई ये बात? और दूसरी चीज टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट, मतलब आपका Heart सही तरह से डेवलप नहीं होता। तीसरी चीज ट्रांसपोजिशन ऑफ ग्रेट वेसल्स, जो वेसल्स होते हैं ये ट्रांसपोजिशन कर जाती हैं। कैसे भला, इसको यहां से देखें। कॉमनली क्या होता है? कॉमनली ये होता है कि आपकी जो ये क्या है, राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल से क्या निकलती है, पल्मोनरी आर्टरी, और लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या निकलती है, लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या निकलती है, आपका एओर्टा निकलता है। लेकिन इनकी ट्रांसपोजिशन हो जाएगी। अब देखिए ट्रांसपोजिशन कैसे, ये क्या आपके पास लेफ्ट वेंट्रिकल, अब यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या निकल रहा है, पल्मोनरी आर्टरी, हालांकि लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या निकलना चाहिए, एओर्टा। यहाँ लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या निकल रही है, पल्मोनरी आर्टरी, और यहाँ पर राइट वेंट्रिकल से क्या निकलनी चाहिए थी वैसे, पल्मोनरी आर्टरी, लेकिन क्या निकल रही है।
तो दोनों की पोजीशन क्या हो गई है? ट्रांसपोजिशन हो गई है, इनकी पोजीशन चेंज हो गई है। अब एओर्टा में वैसे कौन सा ब्लड होता है? ऑक्सीजनेटेड, लेकिन इसमें ब्लू ब्लड है, और ब्लू वाला कौन सा होता है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। और पल्मोनरी आर्टरी में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, लेकिन यहाँ पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। तो इनकी पोजीशन क्या हो गई है? ये ट्रांसपोजिशन हो गई है। तो सिंपल मैं आपके माइंड में क्या पुट करना चाहता हूँ, I want to put in your mind that if there is a failure in the neural crest cells migration, then what kind, what kind of disease can it, it, it can cause? The first one is persistent truncus arteriosus, second is tetralogy of Fallot, and third one is transposition of great vessel. That's important. ये एमसीक्यूज आती है कि न्यूरल क्रस्ट, ये जो डिजीज हैं ये किसकी माइग्रेशन में फेलियर की वजह से होती हैं? न्यूरल क्रस्ट सेल्स की फेलियर में माइग्रेशन की वजह से होती हैं। और वो क्यों होती हैं, वो कैसे होती है, मैंने अभी आपको बता दिया कि उसका जो बीच वाला सेप्टम होता है ये नहीं बनता। ये क्यों नहीं बनता? क्योंकि आपकी ये रिजेस नहीं बनती। रिजेस क्यों नहीं बनती? क्योंकि आपके न्यूरल क्रस्ट सही तरह से माइग्रेट नहीं करते। समझ आ गया? नेक्स्ट है आपका वाल्व डेवलपमेंट। अब आपके वाल्व कैसे बनते हैं ये मैंने आपको बता दिया हुआ है। कैसे बताया है मैंने? ये मैंने बताया कि लूप है, ये बीच में एंडोकार्डियल सेल है, ऊपर से एट्रियल सेप्टम, नीचे से वेंट्रिकुलर सेप्टम, एओर्टा जुदा हुआ, सॉरी एट्रिया वेंट्रिकल से अलग हुए, ठीक है। अब मैंने कहा यहाँ पर एट्रियल वाल्व बनता है, सॉरी ट्राइकस्पिड वाल्व, यहाँ पर माइट्रल वाल्व, यहाँ पर पल्मोनरी वाल्व और यहाँ पर एओर्टिक वाल्व। और मैंने कहा था ये वाल्व कैसे बनता है? एंडोकार्डियल कुशन से, यानी एंडोकार्डियल सेल से बनते हैं। यही बात वो बताएगा। Aortic and pulmonary valve derived from the endocardial cushions of the outflow tract. Mitral and tricuspid valve derived from the fused endocardial cushion of the AV canal. Atrioventricular canal जो हमने पढ़ा था वहां से बनते हैं आपके माइट्रल वाल्व, आपके माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व, ठीक है। अच्छा, अगर इन्हीं वाल्व में एबनॉर्मेलिटी हो, वेल्वुलर एनोमलीज, इनमें एबनॉर्मेलिटी हो, ये आपका एंडोकार्डियल कुशन डिफेक्ट हो, फिर क्या होगा? फिर आपका जो वाल्व होगा वो स्टी-, स्टीनो, स्टीनो, स्टीनोटिक हो जाएगा, मतलब ब्लॉक हो जाएगा। इसमें से ब्लड का मूव, मतलब अगर यहां से ये है तो यहां से आपका ब्लड, अगर ये वाला वाल्व स्टीनोटिक है तो यहां से ब्लड नीचे मूव नहीं करेगा। रीगर्गिटेंट, रीगर, अगर वाल्व रीगर्गिटेंट हो, इसका क्या मतलब होता है कि जब ये पंप करता है, हार्ट यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो यहां से ब्लड की लीकेज हो गए, वापस आउटफ्लो मूव कर जाता है। तीसरा है एट्रेटिक ट्राइकस्पिड एट्रीशिया, आपका ट्राइकस्पिड वाल्व बिल्कुल बनेगा ही नहीं, बिल्कुल क्या होगा, मिसिंग होगा, that is called tricuspid atresia. Displaced example Ebstein anomaly. अब ये एब्स्टाइन एनोमली क्या होता है? देखिए नॉर्मली क्या होता है कि ये आपका क्या होता है, एट्रिया, ये आपके क्या होते हैं, वेंट्रिकल्स। अब यहां पर आपका क्या बनता है, ट्राइकस्पिड वाल्व, और यहां पे मेट्रोकस्पिड वाल्व। अगर, अगर मदर जो है ना, एक औरत जो है ना वो प्रेग्नेंट है, क्या है, प्रेग्नेंट है, उसके पेट में बच्चा है और वो लिथियम ड्रग ले रही है। क्या ले रही है? Lithium drug. By any way, या तो उसको, या तो उसको बाइपोलर डिसऑर्डर है, या फिर उसको, या तो उसको बाइपोलर डिसऑर्डर है, या फिर उसको कोई भी डिसऑर्डर है और वो लिथियम ड्रग ले रहा है, ले रही है। जब वो लिथियम ड्रग लेगी तो क्या होता है, लिथियम ड्रग लेने से एक प्रॉब्लम हो जाता है कि आपका जो ट्राइकस्पिड वाल्व यहाँ पे बनना था वो यहाँ पे बनने की बजाय वो मूव करके यहाँ पे बन जाएगा, तो ट्राइकस्पिड वाल्व नीचे बनेगा। ये ट्राइकस्पिड वाल्व जो नीचे बनता है, अब यहाँ पर आपके एट्रिया का साइज क्या हो गया है, इंक्रीज हो गया है, और वेंट्रिकल का साइज क्या हो गया है, कम हो गया है। This is called Ebstein anomaly. This is called Ebstein anomaly. Ebstein anomaly क्या होती है कि अगर एक औरत प्रेग्नेंट है और वो लिथियम ड्रग ले रही है, उसको बाइपोलर डिसऑर्डर है या कुछ भी है, वो लिथियम ड्रग ले रही है, तो जो ट्राइकस्पिड वाल्व यहाँ पे बनना था वो यहाँ पे बनने की बजाय ट्राइकस्पिड वाल्व नीचे जाके बनेगा, वो डिस्प्लेस्ड हो जाएगा, अपनी पोजीशन से हट जाएगा। जब वो नीचे यहाँ पे जाके बनेगा तो आप देखिए एट्रिया का साइज क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और वेंट्रिकल का साइज क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। That is called Ebstein anomaly. इसे क्या कहते हैं, एब्स्टाइन एनोमली कहते हैं। तो एब्स्टाइन एनोमली समझ आ गया आपको, समझ आ गया कि आपके वेंट्रिकल का साइज, और ये कौन से वेंट्रिकल का, राइट वेंट्रिकल का, और राइट एट्रिया का साइज बढ़ जाएगा और राइट वेंट्रिकल का साइज बढ़ जाएगा, ठीक है, लेफ्ट का नहीं राइट का, ठीक है, ये आपने याद रखना है। आई होप सो दैट कि आपको ये भी समझ आ गया होगा। अब इन दो चीजों में, इन दोनों में से जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आती हैं वो कौन सी आती हैं, वो ये आती हैं कि आपके न्यूरल क्रेस्ट सेल्स की माइग्रेशन से कौन कौन सी डिजीज होती हैं, वो ये वाली तीन है। और आपके वेल्वुलर एनोमलीज यानी एंडोकार्डियल कुशन की वजह से कौन सी डिफेक्ट आती है, वो ये वाली है। और एब्स्टाइन एनोमली इसमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। Outflow tract formation, valve formation, हमने तमाम फॉर्मेशन देखी है। हमने हमने कहा ये ट्यूब थी सेल Heart की, हमने पहले एट्रियल सेप्टम बना के एट्रिया को अलग किया, फिर वेंट्रिकुलर सेप्टम बना के वेंट्रिकल्स को अलग किया, फिर एंडोकार्डियल कुशन से एट्रिया और वेंट्रिकल्स को अलग किया, फिर इसी एंडोकार्डियल कुशन से हमने ट्राइकस्पिड वाल्व, माइट्रल वाल्व, और इसी से हमने एओर्टिक वाल्व, पल्मोनरी वाल्व, और इसी से हमने एंडोकार्डियल कुशन की वजह से हमने ये न्यूरल क्रस्ट और एंडो न्यूरल क्रस्ट सेल्स की वजह से हमने क्या बनाया, ये आउटफ्लो ट्रैक्ट को भी अलग अलग किया, एओर्टा को अलग किया और पल्मोनरी ट्रंक को हमने क्या किया, अलग किया। तो हमने पूरे Heart की क्या पढ़ी, उसकी एम्ब्रियोलॉजी की Heart बनता किस तरह है और उसकी septation किस तरह होती है, समझ आ गया। अब, अब हमने ऊपर एक चीज छोड़ दी थी, कौन सी भला, ये हमने स्टार्ट में हमने कहा था ये वाली, हमने कहा था कि ये हम बाद में पढ़ेंगे। तो हम पढ़ रहे थे Heart मॉर्फोजेनेसिस। Heart मॉर्फोजेनेसिस क्या होती है कि Heart की शेप बन रही है, Heart की स्ट्रक्चर बन रही है, वो किसी शेप में आ रहा है। तो वो कहता है कि first functional organ in vertebra embryos. अब वर्टिब्रा का तो पता होता है सबको, है कौन से होते हैं वर्टिब्रा एम्ब्रियोज? जिनकी रीढ़ की हड्डी होती है वो वर्टिब्राइज, उनके जो एम्ब्रियो होते हैं वर्टिब्रा एम्ब्रियो कहलाते हैं। अब वर्टिब्रा एम्ब्रियो में जो सबसे पहला functional organ बनता है एम्ब्रियो में, that is called Heart. वो कौन सा होता है? आपका दिल होता है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि first functional organ in vertebra embryo is Heart, ठीक है। और ये beats spontaneously by week four of the development, ये चौथे दिन वीक के चौथे, चौथे हफ्ते development के ये बीट करना स्टार्ट कर देता है। वही बात cardiac looping अब क्या होती है? Primary heart tube loop loops to establish left right polarity. अब लेफ्ट राइट पोलैरिटी पोलैरिटी क्या होती है? ये जो कि begins in four week of development. कौन बताएगा? ये लेफ्ट राइट पोलैरिटी ये होती है कि Heart आपके राइट साइड पे है या फिर लेफ्ट साइड पे है। होता है ना बंदा नॉर्मली, नॉर्मली किस साइड पे होता है? लेफ्ट साइड पे। अब यही देखना कि उसका Heart राइट साइड पे है या फिर राइट साइड पे है या फिर लेफ्ट साइड पे है, that is called left right polarity, कि उसका Heart कौन से प्लेन में है, राइट प्लेन में है कि लेफ्ट प्लेन में, ठीक है। अब defect in left right dynein, अब डाइनिन प्रोटीन होती है, कौन सी डाइनिन हमारे बॉडी में प्रोटीन होती है, और इनका काम होता है चीजों को ट्रांसपोर्ट करना। क्या करना? ट्रांसपोर्ट करना। अब दिल जहां पर भी बना है, दिल आपका Heart जहां पर भी बना है, इसने मूव कहां करना है? अपनी पोजीशन की तरफ। कहां पे मूव करना है? लेफ्ट साइड की तरफ। किस तरफ? क्योंकि इसकी पोजीशन कौन सी होती है? लेफ्ट साइड। तो इसने लेफ्ट साइड की तरफ मूव करना है और वहां पर जाके इसने बैठना है। लेकिन अगर defect in left right dynein, अगर आपकी ये डाइनिन प्रोटीन है जो कि ट्रांसपोर्ट में काम आती है, इसमें डिफेक्ट आ गया है, तो क्या आपका Heart अपनी नॉर्मल पोजीशन की तरफ माइग्रेट कर सकेगा? नहीं, ये अपनी नॉर्मल पोजीशन की तरफ डिफेक्ट नहीं कर सकेगा। Involve in left right asymmetry, मतलब आपके जो Heart की पोजीशन है वो सिमेट्रिकल नहीं होती, नॉर्मल नहीं होती, वो क्या होती है? एबनॉर्मल होती है। Can lead to dextrocardia. Dextrocardia क्या होता है? देखिए नॉर्मली आपका Heart लेफ्ट साइड पे होता है, लेकिन अगर आपका Heart लेफ्ट साइड की बजाय राइट साइड पे है, that is called dextrocardia. उसे क्या बोलते हैं? dextrocardia बोलते हैं, ठीक है। तो ये dextrocardia क्यों होता है? मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, dextrocardia क्यों होता है? क्यों? क्योंकि आपकी जो डाइनिन प्रोटीन है, Heart जहां पर भी बना है उसने माइग्रेट करके ट्रांसपोर्ट करके अपनी लेफ्ट साइड अपनी पोजीशन पे आना है। लेकिन देखें मैं फिर रिपीट करता हूँ इसको किसी और शक्ल से। देखें Heart ने है ये वाला Heart मैं बनाना चाह रहा था, इसलिए मैंने उसको रिमूव किया। तो Heart आपका जहां पर भी बना है इसने डाइनन प्रोटीन की मदद से ट्रांसपोर्ट करके अपनी पोजीशन पे यानी लेफ्ट साइड पे आना है। लेकिन डिफेक्ट इन डाइनन प्रोटीन, अगर डाइनन प्रोटीन में डिफेक्ट है तो क्या Heart लेफ्ट साइड पे मूव करेगा? नहीं, ये कहां रह जाएगा? राइट साइड पे। इसे बोलते हैं dextrocardia. इसे क्या बोलते हैं? Dextrocardia. As seen in Kartagener syndrome और प्राइमरी सिलियरी डिस्किनेसिया। प्राइमरी सिलियरी डिस्किनेसिया या कार्टागेनर सिंड्रोम क्या होता है? इसमें यह होता है कि आपके जितने भी ऑर्गन्स बने हैं बॉडी में वो अपनी नॉर्मल पोजीशन पर नहीं होते, उनकी जो नॉर्मल लोकेशन होती है वो अपनी लोकेशन पर प्रेजेंट नहीं होते। तो ये आपकी क्या होती है? प्राइमरी सिलियरी डिस्किनेसिया होता है, ठीक है। और ये प्राइमरी सिलियरी डिस्किनेसिया में ये भी होता है कि इसमें रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन होते हैं और इसमें इनफर्टिलिटी भी होती है पेशेंट को। क्या होती है? इनफर्टिलिटी। बस आप ये देख लें कि इसमें जो इंटरनल ऑर्गन्स की जो पोजीशन होती है वो से वो उसकी एग्जैक्ट नहीं होती, नॉर्मल नहीं होती। Heart की पोजीशन भी नॉर्मल नहीं है, वो राइट साइड पे चला गया। वो कहाँ चला गया? राइट साइड पे। तो आपको क्या हो गया? dextrocardia हो गया, ठीक है। समझ आ गया? इसको रिपीट करने की जरूरत तो नहीं है इसको, इस वाले को कर दो एक बार रिपीट। चलो मैं जल्दी से इसको रिपीट कर देता हूँ एक बार, क्योंकि जूम पे एक बार फिर रिक्वेस्ट आ रही है कि सर एक बार फिर रिपीट कर दे। देखिए Heart जो नॉर्मली बनता है जहां पर भी बने उसने मूव करके अपनी लेफ्ट साइड पे जाना होता है, और इसको मूव कौन सी प्रोटीन कराती है? डाइनन प्रोटीन। लेकिन अगर डाइनन प्रोटीन में डिफेक्ट है तो आपका Heart लेफ्ट साइड पे मूव नहीं कर सकता, बल्कि राइट साइड पे रह जाता है, that is called dextrocardia, ठीक है। और ये प्राइमरी सिलियरी डिस्किनेसिया भी होता है, मतलब इसमें आपके जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं, जितने भी ऑर्गन्स बनते हैं वो अपनी नॉर्मल लोकेशन पर नहीं पहुंच पाते, ठीक है। तो ये नीचे देखें, ये Heart बन रहा है, ये पहले 22 डेज में इसकी शक्ल इस तरह की होती है, ठीक है, और 24 डेज में इसकी शक्ल इस तरह की होती है, और 35 डेज में ये इस तरह बन चुका है और होता है, और 50 डेज में ये इस तरह बन चुका होता है। बाकी ये ज़रा इंपॉर्टेंट है नहीं, बस ये इतना देख लें कि 50 डेज में Heart कंप्लीट बन चुका होता है, उसकी शक्ल इस तरह की होती है, 35 डेज में ये शक्ल होती है, 24 डेज में ये शक्ल होती है, और 22 डेज में ये शक्ल होती है, ठीक है। बाकी अगर आप याद करना चाहते हैं तो कर लें कि इस वाले हिस्से को कार्डिनल वेन्स, इसको साइनस हॉर्न, इसको फर्स्ट एओर्टिक आर्च बोलते हैं, ये बल्बस कॉर्डिस, ये बाकी एनाटॉमी है कि जैसे एक चीज़ की एनाटॉमी को हम याद करते होते हैं कि उनकी स्ट्रक्चर्स को देख के हम उसको नाम देते हैं। ये उसकी पेरिकार्डियम बन रही है, ठीक है, ये एओर्टिक रूट्स बन रहे हैं, तो बाकी आप ये देख लीजिएगा, ठीक है। Not much important, important ये है कि बस देख लें कि 22 दिन में Heart की शक्ल कौन सी होती है, 24 डेज में, 35 डेज और 50 डेज में उसकी शक्ल कौन सी होती है। सो I hope so that कि आपको कोई क्वेश्चन नहीं है। बस थोड़ा सा और पढ़, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, बस 5 मिनट और लगेंगे, बस बस 5 मिनट्स।
भैया सिर्फ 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 पाँच मिनट, सिर्फ पाँच मिनट, समझ नहीं आया तो पैसे वापस कर देना, ठीक है। छोटा सा बस पाँच मिनट लगने हैं। देखें अब ये क्या है, ऊपर हमने ये जो एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर्स पढ़ी है, ये वाली, ये वाली जो एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर्स, ये वाली हम देख रहे थे, ये वाली, ये वाली, ये वाली। अब नीचे बोलेगा कि यही एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर्स किस चीज को गिव राइज देती हैं, क्या बनाती होती हैं। देखें सबसे पहले एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर है ट्रंकस आर्टेरियोसस, ये बनाती है ascending aorta and pulmonary trunk. Bulbus cordis, ये रट्टा बेस है, आप लोग इसको मेरे ख्याल में खुद देख लेना, लेकिन अगर कहते हैं तो मैं इसकी स्केच, स्केच बना दूं इसका, मैं थोड़ा सा याद करने का ताकि थोड़ा सा वो बन जाए। चलिए मैं बना देता हूँ, बना देता हूँ बच्चे थोड़ा ताकि इजी हो जाए। ये आपका लेफ्ट, ये एट्रिया और ये वेंट्रिकल। आपका जो ट्रंकस आर्टेरियोसस होता है ये क्या बनाता है, ascending aorta and pulmonary trunk. यहाँ से पल्मोनरी ट्रंक और यहाँ से असेंडिंग एओर्टा, ये कौन बनाता होता है, ट्रंकस आर्टेरियोसस। नाम खुद बता रहा है ट्रंकस आर्टेरियोसस। पल्मोनरी ट्रंक भी बनाएगा और एओर्टा यानी आर्टरी भी बनाएगा। बल्बस कॉर्डिस ये बनाएगा smooth part outflow tract of left and right ventricle, ये इसका स्मूथ पार्ट बनाएगा, ये वाला राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल का स्मूथ पार्ट कौन बनाएगा, बल्बस। तो बल्बस स्मूथ सा लफ्ज है तो स्मूथ पार्ट बनाएगा ये। प्रीमिटिव वेंट्रिकल, प्रीमिटिव थोड़ा हार्ड सा वर्ड है प्रीमिटिव, तो ये उसके trabeculated part of left and right ventricle, तो उसका जो ट्रेबिकुलेटेड पार्ट है वो कौन बनाएगा, प्रीमिटिव वेंट्रिकल। और इसके बाद प्रीमिटिव एट्रियम, फिर हार्ड सा वर्ड है तो trabeculated part of left and right atria, तो इसका ट्रेबिकुलेटेड पार्ट बनाएगा, ठीक है। राइट एंड लेफ्ट एट्रिया का ट्रेबिकुलेटेड, सॉरी सिर्फ हाँ लेफ्ट एंड राइट एट्रिया का ट्रेबिकुलेटेड पार्ट बनाएगा। प्रीमिटिव, देखिए प्रीमिटिव जरा हार्ड सा लफ्ज है तो ट्रेबिकुलेटेड, और बल्बस जरा सॉफ्ट सा लफ्ज है तो स्मूथ बनाएगा। Left horn of sinus venosus, ये क्या बनाएगा, कोरोनरी साइनस, साइनस विनोसिस तो क्या बनाएगा, कोरोनरी साइनस बनाएगा। Right horn of sinus venosus, smooth part of right atrium, ये जो आपका राइट एट्रियम है उसका स्मूथ पार्ट बनाएगा। कौन बनाएगा, साइनस विनोसिस का राइट लेफ्ट बनाएगा क्या, कोरोनरी साइनस, और राइट बनाएगा smooth part of right atrium. Endocardial cushion ये मैंने आपको बता दी, अभी मैंने बताया था। Atrial septum, ventricular septum, atria को वेंट्रिकल से, एट्रियल वाल्व, माइट्रल वाल्व, ये कौन सा वाल्व, पल्मोनरी वाल्व और एओर्टिक वाल्व, ये सारे वाल्व हैं, ये कौन बनाएगा, आपका एंडोकार्डियल कुशन। अच्छा, right common cardinal vein and right anterior cardinal vein, जो कार्डिनल वेन है, जो कार्डिनल वेन है, कार्डिनल मतलब होता है जो एंड बनाता है, एंड होना, नोक होना, वो बनाएगा सुपीरियर वेना कैवा। मतलब जितनी भी वेन्स होती हैं वो किस में आके ड्रेन होती है, हेड एंड नेक की, सुपीरियर वेना कैवा में, यानी एक आखिरी उसका उसका पूंछ होती है, मतलब कार्डिनल उसका बन जाता है, उसमें जाके बनाता है। उसके बाद है posterior sub cardinal and supra cardinal veins, ये बनाती है इंफीरियर वेना कैवा। देखिए राइट और common cardinal, right, right common और right inferior, right sorry interior, ये क्या बनाएगी? सुपीरियर वेना कैवा। और पोस्टीरियर सब कार्डिनल और सुप्रा कार्डिनल बनाएगी इंफीरियर वेना कैवा। इसके बाद है primitive pulmonary vein, primitive pulmonary vein smooth part of left atrium बनाएगा, smooth part of left atrium बनाएगा, ठीक है। ये लेफ्ट एट्रियम का स्मूथ पार्ट, स्मूथ पार्ट बनाएगा, सॉरी इसका लेफ्ट एट्रियम का स्मूथ पार्ट बनाएगा, ठीक है। तो आई होप सो दैट कि आपको समझ आ गया होगा, आसान सा था। कोई क्वेश्चन आपका रह गया हो या कोई चीज़ समझ ना आई, ये, ये वाला जो मैंने लास्ट में पढ़ाया नॉट मच इंपॉर्टेंट, ये वाला जो अभी मैं, ये मैंने अभी जो पढ़ाया ये वाला नॉट मच इंपॉर्टेंट, अगर याद करना चाहे तो बेस्ट है, ठीक है। तो बाकी अगर आपको कोई क्वेश्चन रह गया हो, कोई चीज़ रह गई हो तो मुझे बता दें, मैं उसको रिपीट कर देता हूँ या रिपीट करने की ज़रूरत हो। बाकी मैं देख लूँ कि आपकी कोई चीज़ रह ना गई हो मेरे नोट से, तो let me see, give me just 2 minutes, मैं देख लूँ कि कोई चीज़ रह ना गई हो। आई थिंक आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं, तो कोई चीज़ रह नहीं गई, तो ठीक है। फिर कोई आप लोगों का क्वेश्चन हो तो आप लोग पूछ लें, तो बाकी इंशाअल्लाह ताला फिर कल के लेक्चर में मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़, ख्याल रखें अपना।